हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार के आठवें चरण के शिक्षक भर्ती मतलब बीपीएससी टीआरई सेकंड को लेकर। तो देखिए, कल ही शिक्षा विभाग की तरफ से इसकी अधियाचना सामान्य प्रशासन को भेज दिया गया है और बहुत जल्दी आपको बीपीएससी के माध्यम से इसका नोटिफिकेशन जो है वो देखने को मिलेगा, जो कि आज के न्यूज़पेपर में भी यहाँ पर आपका डिस्कस किया गया है कि सूबे में सत्तर हज़ार रिक्त पदों पर शिक्षकों की जो है आपकी भर्ती बहुत जल्द होगी, क्योंकि ये जो आपका सत्तर हज़ार पद है, ये जो आपकी रिक्तियाँ इसको कैबिनेट की तरफ से अप्रूवल भी जो है आपका मिल चुका है। तो इसी के बारे में डिटेल में जो है बात करने वाले हैं कि यहाँ पर सत्तर हज़ार है, आ, बोला जा रहा था कि एक लाख से अधिक आपकी रिक्तियाँ होंगी उसको लेकर, और यहाँ पर आपके प्राइमरी की क्या आपकी वैकेंसी आएगी उसको लेकर बात करेंगे, और यहाँ पर आपके एग्जाम डेट मतलब अपने तय समय पर तो क्या आपका एग्जाम डेट डिसाइड कोई कर दिया गया है उसको लेकर भी इस वीडियो के माध्यम से जो है हम बात करने वाले हैं। देखिए, आप बीपीएससी टीआरई सेकंड में यदि आप अपीयर होने जा रहे हैं तो इस वीडियो को थोड़ा सा भी जो है आप इसको स्किप मत करेगा, क्योंकि ये वीडियो जो है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण जो है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आज का न्यूज़पेपर है जिसमें आपका बोला गया कि सूबे में सत्तर हज़ार रिक्त पदों पर शिक्षकों की जो है आपकी यहाँ पर बहाली जो है आपकी जल्द की जाएगी। आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपका रिक्तियाँ सत्तर हज़ार, जो कि आप सभी लोग को पता है कि इसमें से यहाँ पर क्या है कि सत्तर हज़ार जो आपकी नियुक्तियाँ रिक्तियाँ हैं जो कि आपका शिक्षक भर्ती होगा नियुक्ति के लिए, तो सामान्य प्रशासन विभाग को बुधवार यानी कि कल आज है आपका बृहस्पतिवार, बुधवार को ही यहाँ पर क्या है कि शिक्षा विभाग की तरफ से अधियाचना सामान्य प्रशासन विभाग को जो है भेज दिया गया। देखिए यहाँ पर क्या है कि जब आपकी रिक्तियाँ आती हैं तो सामान्य प्रशासन विभाग से होते हुए शिक्षा विभाग के पास जो है वो आपकी रिक्तियाँ आती हैं, लेकिन यहाँ पर सामान्य प्रशासन विभाग के पास अब जो आपका गया है एक तरीके से आपका क्रॉस चेक करने के लिए गया है कि ताकि आपका किसी भी तरीके से आरक्षण विसंगति या फिर जो आपका सीट का बंटवारा है उसमें किसी भी तरीके का दिक्कत ना हो, ताकि आगे आने वाले समय में आपका किसी भी तरीके से भर्ती ना फंसे। तो इसलिए जो आपका सामान्य प्रशासन विभाग के पास ये जो आपका अधियाचना गया बस एक बार आपका क्रॉस चेक करने को लेकर, तो इसमें उतना समय नहीं लगेगा। बहुत जल्द यहाँ पर सामान्य प्रशासन विभाग के पास ये जो आपकी रिक्तियां हैं क्रॉस चेक करने के बाद यहाँ पर किसको भेजा जाएगा, तो यहाँ पर बीपीएससी को जो है वो यहाँ पर अधियाचना मतलब रिक्तियां आपकी भेजी जाएगी। और जैसे यहाँ पर बीपीएससी के पास रिक्तियां आती हैं फिर उसके बाद बीपीएससी के माध्यम से अपना पोर्टल या फिर जो कुछ भी है वो तो पहले से तैयारी किए रहेंगे, क्योंकि बीपीएससी को पूरा पता है, तो उनके माध्यम से बीपीएससी की तरफ से नोटिफिकेशन जारी करके आप लोग का फॉर्म यहाँ पर सबमिट करना जो है स्टार्ट हो जाएगा। तो आप यहाँ से समझ गए। बाकी यहाँ पर और आप न्यूज़पेपर में देखेंगे तो आपका यहाँ पर टोटल रिक्तियाँ बताई गई है, जो कि आप सभी लोग को पता है कि माध्यमिक में शिक्षक, अरे जो आपका जूनियर में शिक्षक भर्ती होगा, फिर उसके बाद माध्यमिक और उच्च माध्यमिक में, और फिर उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर खर्च को लेकर बोला गया है। यहाँ पर जो बीपीएससी के चेयरमैन की तरफ से कल आपका ट्वीट किया गया था कि हम कई चरण में रिजल्ट जारी करेंगे, उसको लेकर बोला गया है। और यहाँ पर जो आपके नियोजित टीचर हैं कि नियोजित टीचर अपने स्कूल में ही जो है यहाँ पर बने रहेंगे उसको लेकर, तो और इस न्यूज़पेपर में आपका कोई खास नहीं है। बाकी यहाँ पर जो आपका आगे आगे का डाउट है उसको लेकर बात करने वाले हैं नोटिफिकेशन को लेकर। तो देखिए आपके मन में डाउट होगा कि ठीक है नोटिफिकेशन आपका कब तक जारी किया जाएगा, सत्तर हज़ार तो ठीक है, हम हम जान गए कि सत्तर हज़ार पदों पर शिक्षक भर्ती होगा। तो देखिए नोटिफिकेशन अभी आपका संडे जो आपका रविवार आपका बीत चुका, उसी रविवार को क्या है कि शिक्षा विभाग और जो उनके भी आला अधिकारी उनके तरफ से यहाँ पर बैठक की गई थी और यहाँ पर बोला गया था कि ये जो आपका दुर्गा पूजा है, दुर्गा पूजा के बाद कभी भी आपका नोटिफिकेशन बीपीएससी के माध्यम से आपका जारी कर दिया जाएगा। दुर्गा पूजा तो आपका बीत गया। तो देखिए यहाँ पर क्या है कि अभी आपका सामान्य प्रशासन विभाग के पास क्रॉस चेक करने के लिए आपका अधियाचना गया है। फिर यहाँ पर क्या है कि ये जो आपका अक्टूबर चला है, अक्टूबर के लास्ट तक, देखिए एक तो आपका अक्टूबर के लास्ट तक दूसरा यहाँ पर यह हो सकता है कि जो आपका दो नवंबर को नियुक्ति पत्र जो अभी वर्तमान में जो आपकी शिक्षक भर्ती चली है तो हो सकता है कि दो नवंबर को नियुक्ति पत्र मिलने के बाद यहाँ पर क्या है कि उसके बाद यहाँ पर जो है आपका नोटिफिकेशन जारी किया जाए। लेकिन ये कोई जरूरी नहीं है कि दो नवंबर के बाद ही, क्योंकि ये जो आपका सत्तर हज़ार पद पर जो आपका शिक्षक भर्ती हो रहा है, इसकी जो आपकी टोटल रिक्तियाँ हैं सत्तर हज़ार, इसका कैबिनेट की तरफ से अप्रूवल मिल गया है। मतलब यहाँ पर क्या है कि ऑलरेडी आपके बिहार में सत्तर हज़ार जो शिक्षकों के पद है उनकी यहाँ पर रिक्तियाँ हैं, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये जो आपका वर्तमान में शिक्षक भर्ती चल रहा है इसको लेकर तो बीपीएससी के माध्यम से अधियाचना जाता है तो वो लोग पहले भी नोटिफिकेशन जारी कर सकते हैं। यदि मान लीजिए थोड़ा बहुत डिले भी होता है या फिर वो चाहते हैं कि दो नंबर का हम इंतजार करें तो बिल्कुल उनके तरफ से किया जा सकता है, किसी भी तरीके का आपका दिक्कत नहीं होगा। तो नोटिफिकेशन को लेकर समझ गए, इसी महीने के लास्ट तक या फिर हो सकता है कि नवंबर के फर्स्ट वीक में आपको नोटिफिकेशन जो है बीपीएससी के माध्यम से देखने को मिले। बाकी यहाँ पर जो आपका आगे का डाउट है एग्जाम डेट को लेकर कि तय समय पर मतलब यहाँ पर क्या है, देखिए पहले जो आपका एग्जाम डेट डिसाइड किया गया था, जो कि पहले बोला गया था कि अक्टूबर के मिड तक हम यहाँ पर क्या करेंगे कि टीआरई सेकंड का नोटिफिकेशन जारी कर देंगे, और उस टाइम पे बोला गया था कि पाँच दिसंबर तक आप लोगों का एग्जाम जो है यहाँ पर कंडक्ट करा लिया जाएगा। इसका मतलब साफ है कि पंद्रह दिसंबर, पंद्रह अक्टूबर तक नोटिफिकेशन बोला गया था, तो पाँच दिसंबर तक आपका एग्जाम, एग्जाम डेट को लेकर जो है आपका बोला गया था। इसका मतलब यह है कि अक्टूबर के लास्ट तक, मतलब पंद्रह दिन आपका नोटिफिकेशन लेट हुआ, तो आप इसमें भी वहीं जोड़ सकते हैं पंद्रह दिन। तो इसका मतलब यह है कि आपका जो एग्जाम होगा टीआरई सेकंड का, वो आपका दिसंबर के लास्ट तक, क्योंकि दिसंबर का जो आपका लास्ट वीक है उसमें यहाँ पर पूरा चांस है कि आप लोग का एग्जाम होगा। और इसमें से बहुत सारे अभ्यर्थी बोलेंगे कि दिसंबर इतना मतलब बहुत कम यहाँ पर इम्पॉसिबल है कि आपका दिसंबर के लास्ट तक आपका एग्जाम हो। तो देखिए उतना आप जितना सोच रहे हैं कि तीन से चार महीने का समय मिलेगा, तो उतना यहाँ पर समय जो है वो नहीं मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर बीपीएससी को जिम्मेदारी इसलिए यहाँ पर जो है आपका टीआरई सेकंड का दिया जा रहा है। नॉर्मल सी बात है, उनका जिस तरीके से टीआरई फर्स्ट करा है बहुत अच्छे तरीके से, ये भी आपका मैटर है। और दूसरा यहाँ पर मेन मैटर आपका है इलेक्शन को लेकर, क्योंकि अगले साल 2024 का लोकसभा इलेक्शन है और लोकसभा इलेक्शन को देखते हुए यदि मान लीजिए सेंट्रल गवर्नमेंट का जो आपका लोकसभा इलेक्शन है तो आचार संहिता सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से आपका यदि लगाया जा सकता है तो यहाँ पर क्या होगा कि आपकी वैकेंसी ये जो आपकी टीआरई सेकंड है इसमें कोई उस तरीके का माहौल ही नहीं बन पाएगा आपके वोट बैंकिंग को लेकर, और माहौल नहीं बन पाएगा तो भले ही आपका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया हो, लेकिन इसका एग्जाम हो या फिर नियुक्ति पत्र हो उसमें आपका डिले यहाँ पर कंप्लीट, मतलब यहाँ पर कंफर्म है कि आपका डिले होगा, क्योंकि जब यहाँ पर वोट बैंकिंग का कोई प्रभाव ही नहीं पड़ेगा तो क्या यहाँ पर क्यों यहाँ पर सरकार चाहेगी आपकी शिक्षक भर्ती करना। तो इसलिए यहाँ पर पूरा चांस यहाँ पर यही है कि जो 2024 का लोकसभा इलेक्शन होगा और उसका जो आपका आचार संहिता इलेक्शन से पहले जब आपका लागू कर दिया जाता है, जिस दिन आपका इलेक्शन का डेट जो है आपका डिसाइड कर दिया जाता है, तो यहाँ पर पूरा चांस है कि उससे पहले यहाँ पर जो है आपका एग्जाम कंडक्ट करा लिया जाए। और उससे पहले यहाँ पर एग्जाम कंडक्ट कराने का मतलब यह है कि बीपीएससी के माध्यम से दिसंबर तक किसी भी तरीके से हर हाल में एग्जाम कंडक्ट होता है, तभी क्या होगा कि 2024 के लोकसभा इलेक्शन से पहले जो आपका आचार संहिता होगा उससे पहले ये जो आपका टीआरई सेकंड की वैकेंसी वो यहाँ पर कंप्लीट जो है आपकी हो जाएगी। तो दिसंबर के लास्ट तक आप मानकर ही जो है जो है अपनी तैयारी करिएगा और यहाँ पर भी 40 से 50 दिन आप मानकर जो है वो तैयारी करिएगा, क्योंकि उतना समय नहीं मिलने वाला है, क्योंकि ये तो आपका नवंबर पूरा एक महीना बचा हुआ है।
फिर उसके बाद उसके बाद जो आपका दिसंबर आता है तो दिसंबर में वहीं आपका धक धक लगा रहेगा कि कब आपका एग्जाम डेट डिसाइड हो जाएगा। तो वहीं आपका 50 या फिर दो महीने तक मानकर जो है आप यहाँ पर तैयारी जो है कर सकते हैं। अब यहाँ पर टोटल वैकेंसी को लेकर तो देखिए ये जो आपका छठी से लेकर आठवीं, नौवीं से लेकर दसवीं और ग्यारहवीं से लेकर बारहवीं, ये तो आपका कन्फर्म है, ये तो आपको टोटल रिक्तियाँ कैबिनेट की तरफ से मंजूरी मिली, तो इसमें तो आपका कोई समझौता ही नहीं किया जा सकता है। बाकी यहाँ पर प्राइमरी सीट को लेकर कि आप लोग का जो डाउट है कि प्राइमरी की भी वैकेंसी आनी चाहिए, पीआरटी की भी वैकेंसी आनी चाहिए, तो देखिए अभी ये जो आपको पीआरटी वाला है इसमें कैबिनेट की तरफ से जो है किसी भी तरीके का मंजूरी नहीं मिला है और पीआरटी की जो आपकी रिक्तियां हैं उसको यहाँ पर जो है वो सरकार की तरफ से ऐसा नहीं लगा गया कि मतलब लगा है कि प्राइमरी की जो आपकी वैकेंसी है उसमें किसी भी तरीके की आपकी रिक्तियां हैं, तो इसलिए बहुत मुश्किल है यहाँ पर, मतलब थोड़ा सा भी अनुमान नहीं लगा सकते हैं। थोड़ा सा अनुमान भी आप लगा सकते हैं कि पीआरटी की वैकेंसी कब आएगी। तो देखिए जो नियोजित वाले टीचर हैं उन्हीं शर्त पर आपकी वैकेंसी आ सकती है, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे जो नियोजित टीचर हैं वो ऑलरेडी बीपीएससी टीचर का एग्जाम जो है क्वालिफाई किए हैं। नॉर्मल सी बात है, नियोजित टीचर हैं, बीपीएससी टीचर का एग्जाम क्वालिफाई किए हैं, तो वो बीपीएससी टीचर वाला जो नौकरी होगा उसको ज्वाइन करना स्टार्ट करेंगे, क्योंकि उसमें आपका बीपीएससी के माध्यम से जो है नियुक्ति हुआ है, उसमें हर एक चीज़ का जो है आपका फैसिलिटी रहेगा, चाहे सैलरी हो या फिर आपका राज्यकर्मी का दर्जा हो। तो यहाँ पर देखिए नियोजित टीचर हैं, काफ़ी ज़्यादा संख्या में जो है नियोजित टीचर, वो लोग बीपीएससी टीआरई का एग्जाम जो है क्वालिफाई किए हैं। तो हो सकता है कि ये जो शिक्षक होंगे, ये शिक्षक जब बीपीएससी टीचर का मतलब बीपीएससी वाला जो एग्जाम है उसको ज्वाइन करते हैं, तो यहाँ पर ये जो नियोजित टीचर की जो रिक्तियाँ होंगी वो यहाँ पर आपका बचेगा। तो यहाँ पर पूरा संभावना है कि इससे हो सकता है कि आपकी वैकेंसी आए, लेकिन इससे भी आपकी वैकेंसी आएगी तो ये जो आपका टीआरई सेकंड का नोटिफिकेशन आ रहा है उसके साथ आपको प्राइमरी की वैकेंसी नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी जो नियोजित टीचर है उनकी ये लोग बीपीएससी वाला जो एग्जाम है उसमें इन लोग नियुक्ति पत्र लेंगे, फिर उसके बाद नियोजित टीचर का जो सीट होगा उसको छोड़ेंगे, फिर यहाँ पर जो है आपका रिक्तियाँ काउंट किया जाएगा, फिर उसके बाद यहाँ पर प्राइमरी टीचर का रिक्तियाँ जो है पूरा टोटल ओवरऑल आपका ऐड होगा कि बिहार में कितने जो है आपके प्राइमरी शिक्षकों के जो पद है वो यहाँ पर रिक्त हैं। तो इसमें आपका बहुत ज़्यादा समय जो है आपका लगता है। हालांकि बिहार सरकार यदि शिक्षा विभाग अच्छे तरीके से काम करना चाहे कि नहीं हम बहुत जल्द यहाँ पर डाटा इकट्ठा कर लेंगे, तो नॉर्मल सी बात है वो चौबीस घंटे में भी डाटा इकट्ठा कर सकते हैं, किसी भी तरीके का उस मतलब दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपने बहुत सारे लेटर देखा होगा जिसमें बोला जाता है कि शिक्षा जो जिला शिक्षा पदाधिकारी हैं वो 24 घंटे के अंदर किसी भी हर हाल में डाटा जो है इकट्ठा करें, तो ये हो सकता है। बाकी अब देखिए क्या होता है, बाकी बहुत मुश्किल है कि आपकी प्राइमरी की वैकेंसी आए। बाकी जो आपका प्राइमरी की वैकेंसी आने का एक यहीं पर ये मतलब आखिरी चांस है नियोजित टीचर वाला कि इनका जो सीट हो इनका रिक्तियाँ बचती हैं, तो हो सकता है कि जो आपका अगला शिक्षक भर्ती हो उसमें आपको प्राइमरी टीचर की वैकेंसी जो है आपको देखने को मिले। बाकी यहाँ पर ये ध्यान रखिएगा कि जैसे मान लीजिए आप टीआरई सेकेंड में क्या है कि आप एलिजिबल हैं, आप अपीयर होने जा रहे हैं, आप टीआरई सेकंड में फॉर्म भरेंगे तो नोटिफिकेशन का आप इंतजार करें, तो पहले हम यहाँ पर बोलेंगे कि नोटिफिकेशन का इंतजार मत करिएगा। किस शर्त पे जो आपके डॉक्यूमेंट्स है आप अपने पास डॉक्यूमेंट्स प्रॉपर अच्छे तरीके से रख लीजिए, क्योंकि देखिए नोटिफिकेशन आने के बाद आप बहुत सारे अभ्यर्थी डॉक्यूमेंट्स के लिए जो है आप लोग मतलब आप लोग अपना बनवाना जो स्टार्ट कर देते हैं और आप सही भी रहते हैं, उसके बाद भी आपका डॉक्यूमेंट्स बनने में काफ़ी ज़्यादा समय लगता है और काफ़ी ज़्यादा समय लगता है। इसका मतलब यह है कि आपका पढ़ाई जो है काफ़ी ज़्यादा बाधित रहता है। तो इसलिए जो आपका निवास वाला मैटर हो या फिर जो आपका जाति वाला मैटर हो, एन वाला मैटर हो या फिर जो आपका ई वाला मैटर हो या फिर जो दिव्यांग कैटेगरी के अभ्यर्थी होते हैं, जो बीपीएससी की तरफ से जो आपका दिव्यांगता का सर्टिफिकेट मांगा जाता है, वो आप लोग सर्टिफिकेट नहीं बनवाए होते हैं। कहीं मान लीजिए आप आप नॉर्मल सी बात है, आप दिव्यांग हैं, हम मानते हैं, लेकिन जो आपका सर्टिफिकेट है वो जिस तरीके से डिमांड किया जाता है, मांग किया जाता है, उस लेवल का आपका सर्टिफिकेट नहीं होता है। तो अभी यहाँ पर पूरा कोशिश करिए कि जो आपका बीपीएससी टीआरई का नोटिफिकेशन था उसमें जिस शर्त के साथ आपका दिव्यांगता का सर्टिफिकेट मांगा गया था, यदि वो आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है तो आप जो है पूरा कोशिश करिए कि अभी आप बनवा लीजिए। उसी तरीके से बहुत सारे अभ्यर्थी होते हैं, उनके यहाँ पर आधार कार्ड में मिस्टेक होता है। कुछ लोगों का जो फादर का नाम होता है उसमें इनका गलती होता है, कुछ लोग का जो खुद का कैंडिडेट का नाम होता है उसमें आपका कुमारी वाला कुछ लोगों का गलती होता है, या फिर कुछ लोगों का टाइटल लगा रहता है कि जैसे आपका जो रिजल्ट है उसमें आपका ए, कुछ मतलब नाम वगैरह ऐड है, लेकिन जो आपका आधार कार्ड है उसमें आपका टाइटल जो आपका जाति वगैरह वो आपका ऐड है। कुछ लोगों का आधार कार्ड में जो आपके डॉक्यूमेंट्स है उसमें कुछ और नाम, और जो आपका आधार कार्ड होता है उसमें आपका देवी वगैरह फिर कुछ इस तरीके का आपका ऐड है, या फिर आधार कार्ड में कुछ आपका मोबाइल नंबर जो है आपका ऐड नहीं है। फिर इसके अलावा जो आपके आधार कार्ड का नंबर है या फिर जो आपका आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है या फिर उस तरीके से वेरिफिकेशन या फिर कोई आपका डाउट या फिर मतलब इस तरीके से आपका आधार कार्ड में कुछ भी एक्स वाई जेड दिक्कत है, समस्या है, तो आप उसको पूरा सही करा लीजिए जब तक आपका टीआरई सेकंड का नोटिफिकेशन नहीं आता है तब तक। क्योंकि जैसे आपका टीआरई सेकंड का नोटिफिकेशन आता है फिर आपको किसी भी तरीके के डॉक्यूमेंट्स को लेकर या फिर आधार कार्ड को लेकर या फिर कोई और आपके दस्तावेज है उसको लेकर आपको इधर उधर कूदना ना पड़े, ताकि नोटिफिकेशन जब जारी हो तब आप तुरंत फॉर्म भर दें और फॉर्म भरने के साथ आप अपनी तैयारी को, जो आपका तैयारी का रफ्तार है उसको और जो है आप यहाँ पर बढ़ा दें। तो इस बात को ध्यान रखिएगा। हालांकि बहुत कम ही अभ्यर्थी होंगे जो इस चीज़ का ध्यान रखते हैं, बाकी बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं जो सीरियस रहते हैं, मतलब बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे भी होंगे जिनका जो तैयारी है जो आपका टीआरई सेकंड का आप लोग का आधा से अधिक तैयारी हो चुका होगा, लेकिन बहुत सारे अभ्यर्थी इसको मानते नहीं हैं और बहुत सारे ये भी बोलते हैं कि नहीं ये जो आपका टीआरई सेकंड का ये आपका भर्ती नहीं आएगा, बल्कि झूठ है। जिस तरीके से सेंट्रल गवर्नमेंट मोदी मोदी जी की तरफ से दो करोड़ रोजगार का जुमला दिखाया जाता है, उसी तरीके से नीतीश कुमार या फिर तेजस्वी यादव की तरफ से जुमला आपका दिखाया जा रहा है। तो देखिए इस तरीके से आप करते रह जाएंगे और जो दूसरे अभ्यर्थी हैं वो दिन रात एक मेहनत करके वो सीट जो है वो ले जाएंगे, क्योंकि आप भले ही तैयारी नहीं कर रहे होंगे लेकिन जो दूसरा अन्य अभ्यर्थी है वो इस तैयारी को लेकर, इसमें सिलेक्शन पाने को लेकर वो दिन रात एक जो है वो कर रहा होगा। जो कि आज आपसे मान लीजिए आप आज इस वीडियो देखने के बाद भी यदि तैयारी करते हैं तो वो आपसे एक महीने डेढ़ महीने पहले से जो है वो तैयारी कर रहा है। तो इसलिए इस चीज़ को थोड़ा सा भी मत मानिए। टीआरई फर्स्ट में भी बहुत सारे अभ्यर्थी इस चीज़ को माने थे कि अरे बिहार सरकार की शिक्षक भर्ती है, पाँच साल लग जाता है आपका फाइनल कंप्लीट कराने में, एग्जाम आप एग्जाम आपका सही भी नहीं होता है और एग्जाम होता भी है तो उसमें चीटिंग हो जाता है कि फिर से पेपर लीक और एग्जाम आपका रद्द होता है। क्या हुआ टीआरई फर्स्ट में? कुछ नहीं हुआ। दो से तीन महीने में आपका हर एक चीज़ हो गया और जो लोग सीरियस मानकर अच्छे खासे दिन रात एक करके तैयारी किए, आज उन लोग का ट्रेनिंग हो रहा है। ट्रेनिंग होने के बाद अभी दो नवंबर को उनका नियुक्ति पत्र मिल जाएगा। फिर उसके बाद नियुक्ति पत्र मिलने के बाद उनका जो भी आगे का प्रोसेस है वो अपना सैलरी वगैरह और जो भी उनका ख्वाब था एक तरीके से प्राइमरी गवर्नमेंट टीचर बनना, उनका एक तरीके से सपना जो है पूरा हो गया। और उनमें से बहुत सारे एलिजिबल होंगे तो वो लोग टीआरई सेकेंड के भी अभी से जो है तैयारी करना बहुत सारे अभ्यर्थी स्टार्ट कर दिए हैं। बहुत सारे जो आपका माध्यमिक हो, उच्च माध्यमिक हो या फिर प्राइमरी में ज्वाइनिंग पाए हैं तो जो आपका जूनियर वाला हो उसकी तैयारी स्टार्ट करना जो है वो मतलब प्रारंभ कर दिए। क्योंकि नॉर्मल सी बात है हर एक व्यक्ति जो है प्रमोशन चाहता है। यदि उसका प्राइमरी में सिलेक्शन हुआ है और अभी वाली आपकी शिक्षक भर्ती में सिलेक्शन हुआ है तो यहाँ पर पूरा कोशिश करेगा कि करेगा कि हमारा जो है जूनियर में सिलेक्शन हो जाए, सिक्स टू एट में सिलेक्शन हो जाए। सिक्स टू एट में उसका सिलेक्शन है और यदि उसके पास क्वालिफिकेशन है, अभी हाल वाला एस टी एग्जाम दिया है तो वो चाहेगा कि हमारा माध्यमिक में सिलेक्शन हो जाए। माध्यमिक में उसका सिलेक्शन होता है तो यदि वो प्लस टू के लिए एलिजिबल है तो पूरा कोशिश करेगा, दिन रात एक करके मेहनत करेगा कि प्लस टू में जो है उसका सिलेक्शन हो जाए। क्योंकि आपने देखा होगा कि जो नियोजित टीचर हैं, बहुत सारे अभ्यर्थी नियोजित टीचर को मतलब अनाप शनाप बोल रहे थे कि नियोजित टीचर फेल हैं, कोई एग्जाम क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं, सी का फर्जी डॉक्यूमेंट्स बनवाए हैं, चीटिंग करके कोई दूसरे के स्थान पर कोई दूसरा कोई पेपर दिया है। क्या हुआ, उन लोग का नौकरी था, उसके बाद भी वो लोग दिन रात एक करके मेहनत किए और आज उन लोग मेहनत किए, उन लोग का परिणाम आप सभी लोगों के सामने है। जो अभ्यर्थी बोल रहा था कि उन लोग को मतलब उन लोग का एग्जाम कराया जाए या फिर उनकी नौकरी रद्द किया जाए, और आज उन्हीं नियोजित अभ्यर्थियों को जो नियोजित टीचर हैं उनको बोला जा रहा है कि इनको जो है अलग रखा जाए। तो आप सभी लोग इस बात को मानिए और अभी से जो है तैयारी दिन रात एक करना जो है स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि नोटिफिकेशन का आपका इंतजार करते हैं। नोटिफिकेशन का आने के बाद आप यदि डॉक्यूमेंट्स की तैयारी करते हैं कि हम अपना डॉक्यूमेंट्स, जो भी आपका डॉक्यूमेंट्स अधूरा है, कंप्लीट नहीं, उसकी यदि आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स बनवाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा आपका समय लगेगा, जो कि आपका ही पढ़ाई जो है बाधित होगा। तो देखिए अभी के लिए यही अपडेट है। बाकी जो आपका यूट्यूब का कम्युनिटी होता है वहाँ पर भी बहुत सारे अपडेट हम शेयर कर देते हैं। बाकी जो आपका टेलीग्राम है, कमेंट बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक होगा, टेलीग्राम से भी आप जुड़ जाएगा, बहुत सारे अपडेट वगैरह होते हैं टेलीग्राम पर हम शेयर कर देते हैं। और टेलीग्राम पर जो आपके जो भी आपका नोटिस या फिर सूचना रहता है वो आपका टेलीग्राम में ऑलरेडी जो है आपका पड़ा रहता है। यूट्यूब में जाएंगे तो यूट्यूब का कम्युनिटी होता है, वहाँ पर बहुत सारे आपके शेयर करने के साथ वो आपका काफ़ी ज़्यादा नीचे जो है आपका चला जाता है। हालांकि वो अपडेट या फिर नोटिस वगैरह रहता है लेकिन काफ़ी ज़्यादा नीचे चला जाता है। तो टेलीग्राम में और ज़्यादा जो है आपका महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि पीडीएफ वगैरह जो भी फॉर्मेट में आपका सूचना वगैरह होता है हर एक चीज़ जो है आपके टेलीग्राम पर शेयर जो है वो कर दिए जाते हैं। तो अभी के लिए यही अपडेट है। बाकी जैसे भी जो कोई भी अपडेट होता है टीआरई सेकंड को लेकर, टीआरई फर्स्ट को लेकर, या फिर जो भी आपका टीचिंग एग्जाम या फिर जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम से संबंधित जो कुछ भी आपके अपडेट या फिर इन्फॉर्मेशन होते हैं या फिर मतलब जो भी सूचना वगैरह होता है वो इस प्लेटफॉर्म पे जो है आपके शेयर किए जाते हैं। तो अभी के लिए यही अपडेट है। बाकी जैसे भी जो कोई भी अपडेट होगा, इन्फॉर्मेशन होगा, उसे हम शेयर कर देंगे। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless you all, thank you.